VVI objective question का ये तीसरा वीडियो है और इस वीडियो में हम जानेंगे द्विघात समीकरण का तीसरा चैप्टर से ऑब्जेक्टिव, और टोटल हम 35 ऑब्जेक्टिव जानेंगे, इसीलिए आप हमारे साथ लास्ट तक बने रहें। पिछला वीडियो में हमने वास्तविक संख्या और द्विघात बहुपद के बारे में जाना था, इसमें समीकरण के बारे में जानेंगे। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, यदि देखिए यहाँ पर क्वेश्चन हमारा है फर्स्ट नंबर में, यदि द्विघात समीकरण पी एक्स बराबर two x square plus three x minus four equal to zero के शून्यक अल्फा तथा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होगा? तो इसका आपका ऑप्शन नंबर डी होगा माइनस तीन बटा दो। ठीक है, दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न हमारा है, यदि अल्फा तथा बीटा द्विघात समीकरण x square plus x minus two equal to zero के मूल्य हो तो वन बटा अल्फा प्लस वन बटा बीटा का मान क्या होगा? देखिए ये क्वेश्चन जो है बार बार आ रहा है, तो इसका मतलब ये बार बार आ रहा है तो एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो दूसरा का आपका ऑप्शन नंबर ए वन बटा टू आंसर होगा। ठीक है, अगला आपका जो क्वेश्चन है चलिए उसको देखते हैं। किसी द्विघात समीकरण, तीसरा में किसी द्विघात समीकरण के विवेचक का मान शून्य से बड़ा होने पर दोनों मूल्य होंगे। ये तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चलिए देखते हैं। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर, वास्तविक और भिन्न। क्या होगा? वास्तविक और भिन्न। चलिए चार नंबर का जो प्रश्न है, द्विघात समीकरण three x square minus two x plus one by three बराबर जीरो के विवेचक का मान क्या होगा? तो इसका होगा जीरो। ठीक है, चलिए आगे आपका है निम्नलिखित में, पाँच नंबर में निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण है? पाँच नंबर में, तो ये आपको जांच करना पड़ेगा। इसके लिए आप द्विघात समीकरण का जो व्यापक रूप होता है a x square plus b x plus c, तो इस रूप में जो भी होगा वो क्या हो जाएगा, वो द्विघात समीकरण हो जाएगा। तो पाँच नंबर में जो है इसका आंसर बी होगा, x square minus b x plus c, ये द्विघात समीकरण का रूप है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे आपका छः नंबर में है द्विघात समीकरण x square plus x minus one बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति क्या होगी? तो चलिए इसका आंसर जानते हैं। छः नंबर में है तो छः नंबर का आंसर होगा ए, वास्तविक तथा असमान। आप बुक में पढ़े होंगे d square minus four a c equal to zero, तो इस टाइप से आप याद कर लीजिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सात नंबर में है निम्नलिखित में कौन द्विघात समीकरण नहीं है? तो जो a x square plus b x plus c के रूप में नहीं होगा, तो इसका आंसर आपका होगा ये x plus three by x equal to x square, ये नहीं है उस रूप में। ठीक है, आठ नंबर में आपका प्रश्न है द्विघात समीकरण, द्विघात समीकरण x square minus five x plus four बराबर जीरो का विविक्तर निम्नलिखित में कौन है? ठीक है, तो कौन है चेक कर लेते हैं। आठ नंबर का आपका हो जाएगा सी, सी हो जाएगा नौ। ठीक है, सी में हो जाएगा नौ। आगे देखिए नौ नंबर प्रश्न आता है, तो नौ नंबर प्रश्न आपका है निम्नलिखित में से चार माइनस वन बटा टू एक्स स्क्वायर का शून्य कौन है? बिल्कुल आसान है, आप इसका शून्य का आप इसका ज्ञात कर सकते हैं। चलिए हम आपको बताते हैं, इसका option number A two root two होगा। ठीक है, आगे आपका दसवां प्रश्न है निम्नलिखित वर्ग समीकरण में से, निम्नलिखित वर्ग समीकरण में से किस समीकरण का हल परिमेय संख्याओं के समुच्चय के रूप में होगा? क्वेश्चन थोड़ा सा टेढ़ा है तो आंसर भी इसका थोड़ा सा टेढ़ा ही होगा। कौन सा? D number x plus one into x minus one equal to zero. ठीक है, चलिए ग्यारह नंबर पर चलते हैं। आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पूरा का पूरा Math, एसएसटी, साइंस सभी सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव आपको आने वाला है। ठीक है, चलिए अगला चैप्टर में चलते हैं। आगे आपका है ग्यारह नंबर, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन समीकरण x plus two into three x minus one बराबर जीरो का हल समुच्चय है? ठीक है, ग्यारह नंबर, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ग्यारह नंबर का बी नंबर माइनस टू और वन बाई थ्री, ये हो जाएगा उसका समीकरण, हल समीकरण। चलिए आगे आपका बारह नंबर है, निम्नलिखित समुच्चयों में किसमें द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस फाइव बराबर जीरो के मूल्य होंगे? ठीक है, बारह नंबर, तो इसका आंसर होगा आपका सी, इसका आंसर होगा सी अपरिमेय संख्याएं। ठीक है, आपको ध्यान देना है, सिर्फ रिवीजन करना है आपको अच्छे अंक लाने के लिए। देखते देखते एग्जाम में क्या पता यही क्वेश्चन आ जाए, तो आपको ध्यान देना है। ठीक है, तेरह नंबर, द्विघात समीकरण A x square plus b x plus c बराबर जीरो के मूल वास्तविक एवं समान हो तो मूल क्या होगा? तो मूल होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका सी होगा minus b by two a, minus b by two a. चौदह नंबर प्रश्न, चौदह नंबर प्रश्न है, द्विघात समीकरण A x square plus b x plus c बराबर जीरो के मूल्य बराबर हो तो, तो क्या होगा? ये आप सूत्र भी पढ़े होंगे, तो इसका ऑप्शन नंबर आपका डी होगा, बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। ठीक है, बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी। आगे आपका पंद्रह में है, यदि द्विघात समीकरण A x square plus b x plus c बराबर जीरो के लिए बी स्क्वायर और इससे बड़ा होगा फोर ए सी हो तो मूल्य होंगे, तो मूल्य क्या होंगे? पंद्रह नंबर का आपका डी हो जाएगा आंसर, इनमें से कोई नहीं, डी नंबर। ठीक है, आगे सोलह नंबर में चलते हैं। द्विघात समीकरण three by four x square minus eight x minus three equal to zero के विभक्तर का मान निम्नलिखित में कौन होगा? सोलह नंबर। अब यहाँ पर समीकरण दिया है ये और इसका विविक्तर का मान पूछ रहा है, तो इसका होगा तिहत्तर। आपको निकालना पड़ेगा सूत्र पर, D square minus four A C जो सूत्र होता है उस फॉर्मूला पर निकालना पड़ेगा। ठीक है, हमारा प्रश्न है, वह द्विघात समीकरण जिसके मूल तीन माइनस तीन कोमा है बीच में हो तो निम्नलिखित में कौन सा होगा? सत्रह नंबर, तो सत्रह नंबर का ऑप्शन नंबर आपका बी होगा, x square minus nine equal to zero. आगे देखिए अठारह नंबर, दो लगातार धन एवं पूर्ण संख्याओं का गुणनफल बहत्तर है। दो लगातार धन एवं पूर्ण संख्याओं का क्या है गुणनफल, गुणनफल बहत्तर है। यदि छोटी संख्या x हो तो निम्नलिखित में कौन समीकरण इस कथन को व्यक्त करेगा? चलिए अठारह नंबर, इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा हमारा, अठारह का B, x plus one into x equal to seventy two, ये आपका सही होगा ये। चलिए उन्नीस नंबर सवाल में आते हैं, यदि ए और बी समीकरण x square minus a x plus b बराबर जीरो के मूल हैं तब, तो उन्नीस नंबर का आपका हो जाएगा डी, उन्नीस नंबर का हो जाएगा आपका आंसर डी, इनमें से कोई नहीं। अब आते हैं बीस नंबर में। बीस नंबर में बोल रहा है, बीस नंबर में ए के जिस मान के लिए समीकरण x square plus four x plus a बराबर जीरो के मूल वास्तविक और भिन्न होंगे वह है, वह है। तो बीस का आपका हो जाएगा आंसर बी, बीस का आंसर होगा B minus B by A. चलिए इक्कीस नंबर सवाल समझते हैं, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। इक्कीस नंबर है द्विघात समीकरण x square plus two x minus three बराबर जीरो के मूलों के योग का मान क्या होगा। तो मूलों का योग पूछ रहा है, ठीक है। आपका फॉर्मूला होता है, वो फॉर्मूला लगाइएगा तो आपका आ जाएगा minus two, option number A आपका आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। दूसरा बाईस में है द्विघात समीकरण two x square minus four x plus three बराबर जीरो का विवेचक होगा, बाईस नंबर, तो बाईस का हो जाएगा सी, बाईस का सी, ठीक है। तेईस नंबर द्विघात समीकरण x square plus five x minus six बराबर जीरो का घात होगा। देखिए घात क्या है, अधिकतम यहाँ पर देखिए दो घात है तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इसका घात दो होगा। चलिए चौबीस नंबर सवाल है, यदि x बराबर रूट अंडर सात प्लस चार, उसके बाद रूट अंडर चार रूट थ्री है, तो x प्लस वन बटा एक्स का मान क्या होगा। देखिए सवाल थोड़ा सा टेढ़ा है और इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चार। चलिए पच्चीस नंबर सवाल है, यदि द्विघात समीकरण a x square minus four a x plus two a plus one बराबर जीरो का समान मूल्य है तो ए बराबर, तो ए बराबर क्या होगा, तो ए बराबर होगा वन बाई टू, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, छब्बीस नंबर सब फॉर्मूला पर है, आप सब क्लास में पढ़े होंगे, हम ऑब्जेक्टिव आपको बता रहे हैं। द्विघात समीकरण minus three x square plus four x plus five बराबर जीरो के मूलों का योगफल कितना होगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी होगा चार बटा तीन। आगे आपका सत्ताईस में है, सत्ताईस में द्विघात समीकरण a x square plus b x minus c बराबर जीरो के मूल वास्तविक और बराबर हो, होने की क्या शर्त है। वास्तविक और बराबर होने की शर्त बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका होगा b square plus four a c option number A बराबर जीरो होना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वी वी आई क्वेश्चन है, ठीक है, अधिकतर पूछ दिया जाता है। चलिए अट्ठाईस नंबर सवाल पर चलते हैं। अट्ठाईस नंबर सवाल आपका है three root three, three root three x square plus दस एक्स प्लस रूट थ्री बराबर जीरो का विवेचक होगा। विवेचक पूछ रहा है तो विवेचक का फॉर्मूला आपको पता है। चलिए हम आपको इसका आंसर बताते हैं। इसका अट्ठाईस का आंसर होगा चौंसठ, सिक्सटी फोर, ठीक है। चलिए आगे है थ्री एक्स स्क्वायर, उनतीस में three x square plus two x minus one बराबर जीरो का विवेचक होगा, तो इसका विवेचक क्या होगा उनतीस, उनतीस नंबर में होगा बी, बी सोलह, ठीक है। तीस नंबर में है, तीस नंबर में के, के के किस मान के लिए, के के किस मानों के लिए four x square minus k x plus सोलह बराबर जीरो के मूल्य बराबर होंगे, ठीक है। तो तीस नंबर का ऑप्शन नंबर आपका बी, तीस का होगा बी, छः माइनस सोलह, कॉमा है बीच में, तो ये इसका विवेचक हो जाएगा। इकतीस नंबर, इकतीस नंबर है यदि यदि द्विघात समीकरण b x square plus a x plus c बराबर जीरो के मूल समान है तो तो इकतीस नंबर का होगा डी, इकतीस नंबर का ऑप्शन डी होगा a square minus four a c बराबर जीरो, ठीक है। बत्तीस नंबर, बत्तीस नंबर है निम्न में कौन द्विघात समीकरण नहीं है। ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो इस टाइप का आएगा ही आएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है, इसका ऑप्शन नंबर डी होगा, बट्टा में देखिए एक्स स्क्वायर है तो ये नहीं होगा द्विघात समीकरण। चलिए आगे चलते हैं, लाइक आप कर दीजिए। तैंतीस नंबर जो आपका सवाल है, के के किस मान के लिए समीकरण k x square plus four x plus one बराबर जीरो के मूल वास्तविक तथा असमान हैं। तो के के किस मान के लिए, इसका आंसर होगा आपका के फोर जो होगा के से बड़ा होगा, ग्रेटर देन फोर, ठीक है, फोर के होगा स्मॉलर देन फोर का। चलिए आगे आपका चौंतीस नंबर है, यदि a x square plus b x plus c बराबर जीरो के मूल्य समान हो तो निम्नलिखित में से कौन सत्य है। तो चौंतीस नंबर का आपका आंसर हो जाएगा बी, बी बरा स्क्वायर बराबर फोर ए सी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। और लास्ट प्रश्न आपका पैंतीस है द्विघात समीकरण में, यदि समीकरण बी माइनस सी, यदि समीकरण b minus c into x square, इधर जो है मिटा हुआ है, इधर आपका इंटू होगा, इंटू एक्स स्क्वायर उसके बाद plus c minus a into x plus into a minus b बराबर जीरो के मूल्य समान हो तो ए प्लस सी बराबर क्या होगा। तो ए प्लस सी बराबर होगा टू बी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने इस video में टोटल पैंतीस ऑब्जेक्टिव देखा। आप इसमें से इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव भी आपको बताए थे। इसी प्रकार से पूरा Math का, साइंस का, सोशल साइंस का, संस्कृत का, हिंदी का और लास्ट में इंग्लिश का भी आएगा। सीखना चाहते हैं तो जुड़ जाइए, नहीं तो घूमिए। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो।